नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए वीडियो में। यह वीडियो उन स्टूडेंट के लिए है जो इस बार bihar board का एग्जाम देने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए, इस वीडियो में मैं आपको class 10th का history का vvi 55 question बताऊंगा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर आपको history में एक भी सब्जेक्टिव प्रश्न नहीं पता है तो इस क्वेश्चन को सिर्फ आप देख लीजिए, बिल्कुल आपको बेहतर से बेहतर मार्क्स आएगा। और सिर्फ history के नहीं, मैं बारी-बारी से प्रत्येक सब्जेक्ट के बताऊंगा। तो प्लीज़ अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस, प्रेस जरूर कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ आप तक नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच पाए। और प्लीज़ अगर आप class 10th और 12th का स्टूडेंट है और बेहतर से तैयारी कर रहे हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि एवरी डे उसका भी क्लास लिया जाता है, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव का, सब्जेक्टिव की क्लास लिया जाता है। तो देखिए, इस वीडियो में आपको सिर्फ क्वेश्चन बताऊंगा, 55 क्वेश्चन है, तो कुछ मिनट आप इस वीडियो को देख लीजिए। और मैं एक बात बता देता हूँ, पिछले बार में भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाला था, जाकर देख सकते हैं कि कितना क्वेश्चन आया है। आपको नहीं विश्वास है तो दो हज़ार, 2022 के आप क्या कीजिए, क्वेश्चन लीजिए जो फाइनल एग्जाम हुआ था history के, एसएसटी के, हिंदी के, ये मैं दो डाला था, तो इसका क्वेश्चन लीजिए और जो मैं वीडियो अपलोड किया था उस वीडियो को देखिए कितना क्वेश्चन आया है। विश्वास के साथ कहता हूँ 110% क्वेश्चन उसी में से था, ठीक है ना। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को भी अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा प्लीज़। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन इसमें लघुत्तरीय प्रश्न है, यानी फर्स्ट में क्या है, लघुत्तरीय प्रश्न है। और टोटल आप क्या कर सकते हैं, इसको देख लीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। सबको मैं बोलूँगा तो काफ़ी वीडियो बड़ा हो जाएगा, तो प्लीज़ आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है ना। और इसको अगर पीडीएफ चाहिए तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहां जाकर आप मैसेज कर सकते हैं, मैं उसका पीडीएफ भी देख सक-, दे दूंगा। तो सबसे पहले तो अगर आप उससे स्क्रीनशॉट इसको ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए टोटल 41 क्वेश्चन है जो लघु उत्तरीय है, यानी ये टोटल, टोटल कितने हैं, 41 क्वेश्चन है जो लघु उत्तरीय है, समझ गए। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, समझ गए ना। स्क्रीनशॉट प्लीज ले लीजिएगा, हम धीरे-धीरे स्किप कर रहा हूँ, आप सब स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए रोक रोक देता हूँ ताकि आप सबको स्क्रीनशॉट लेने में आसान हो। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए सब। उसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, 42 से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। न कहे ना, नहीं विश्वास हो तो पिछले साल का क्वेश्चन देख लीजिएगा।
चलिए ये है, तो टोटल 55 क्वेश्चन है। तो ये सभी क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे मुझे उम्मीद है। और प्लीज़ एक बार ये कीजिए कि टोटल 55 क्वेश्चन में आपको कितने क्वेश्चन पता है। ये देखिए कि टोटल 55 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन पता है और नहीं पता है तो उसको देखिए, समझिए, और नहीं समझ में आता है जिस क्वेश्चन को आप कमेंट कीजिए, उस क्वेश्चन के बिल्कुल मैं आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा और आप कभी नहीं भूलिएगा। और हाँ, नहीं विश्वास है तो आप पिछले साल जो मैं लाइव क्लास लिया हूँ उसमें जाकर देख सकते हैं, सभी क्वेश्चन का डिस्कस किया गया है, बिल्कुल अपना तरीके से अपना भाषा में उसका डिस्कस किया गया है। तो प्लीज़ आप लोग उसको ज़रूर देखिए। और हाँ, किसी भी तरह के कोई क्वेश्चन में डाउट हो, अगर नहीं समझ में आ रहा है सब्जेक्टिव क्वेश्चन, कमेंट कीजिएगा, मैं उसको उस तरह के क्वेश्चन को एक साथ कर कर मैं उस पर क्लास ले लूँगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखे होंगे और यहाँ तक आए तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए, और यहाँ तक आए तो आपको पता है कि आप बेहतर चीज़ देख के गए हैं, ठीक है ना। और यह बात के पता आपको एग्जाम के बाद पता चलेगी जब आप प्रश्न करके आइएगा, ठीक है ना। तो चलिए, आप सभी को जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।